अभी हम लोग आ चुके हैं प्रयाग राज के रामबाग स्टेशन में अपने बड़े भाई के साथ टाइम इस समय हो रहा है करीब पौने 11 हो रहे हैं आज मेमू ट्रेन को हम लोग देखने वाले हैं करीब से तो बने रहे हैं अभी most probably ट्रेन जो है स्टेशन पर खड़ी होनी जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं पीछे मेरी मेमो ट्रेन लगी हुई है यह इसका इंटरंस है तो बिना टाइम बेस की अब लोग तुन फिसार थरफ चलते हैं अब लोग आ चुके हैं रामबाग स्टेशन प्रयाग राज में और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि यह मेमू एक्स्प्रस खड़ी हुई है यह मेमू ट्रेन कह सकते हैं यह लामबाग प्रयागराज से बनारस जाने वाजी क्लॉथी ट्रेन है यहां पर आके यह खतम हो जाता है इसके कोई और स्टॉप नहीं है तो बेसिकली इस ट्रेन यहीं से स्टार्ट होती है आप और यह बढ़ी खास बात इस लोको मोटिव की यह है कि यह टूवे है यह आप इसका फ्रेंट वे देख सकते हैं इसका सेकेंड पार्ट उधर है जो कि वह उधर जाने वाली है और यह दोनों तरफ मूव करती है तो थोड़ी दिर में मैं आपको इसका फ्रेंट वीव दिख कुछी है कि अब आज आते हैं इसके इंटर्नल कोचेज में कोचेज की कौलिटी कुछेज तरे कि बहुत ही शांदार कोच क्वालिटी है कि यहां पे हैंडल बगएरा का भी यूज है और इंटर कनेक्टेड है जैसे कि आप आगे देख पा रहे हैं कि क्लीनिंग का काम चल रहा है मेंटेनेंस भी बहुत अच्छी है कि यह जो लोको मोटिव है अलाबाद टू बनारास यह डेली अपडाउन करती है कि यह आप देख सकते हैं और यह सबसे लेटस टेक्नोलोजी प्यादा इसमें देखिए बाइव टॉयलेट भी है हुआ है हुआ है हुआ है हम अल्मोस्ट आगे तक आ चुके हैं थोड़ी दर में मैं अभी आपको आगे दिखाने वाला हुआ है और जैसे कि अब देख पारे हो पेंटोग्राफ अभी कनेक्ट हो चुका है इस ट्रेंट आप और यह आप इसकी साउंड सुन सकते हैं जैसे कि अब आपको बता रहा था इसका मैं फ्रंट प्यू देखाने वाला था तो अभी यह बनारस को जाने वाली है प्रयाग्राज से यह एंड पॉंट है और यह सीधा आपका इस रूट को होते हुए वह बनारस निकल जाएगी तो फ्रंट से भी यह इंजन कम कि अब में, धंकिव साथ